यदि आप DCA या PGDCA कर रहे हैं तो आप सभी को पता होगा कि DCA और PGDCA के एग्जाम सितंबर लास्ट वीक में हो सकते हैं, जिसके लिए अब सिर्फ दो मंथ ही बाकी है और आपको इसकी तैयारी खुद से ही करनी पड़ेगी क्योंकि कोरोना अभी गया नहीं है। यदि आप किताबों और क्वेश्चन बैंक की सहायता से तैयारी करते हैं तो आपको खुद सारे टॉपिक्स को समझना होगा और एक क्वेश्चन बैंक की कीमत लगभग सौ रुपए होती है। यदि इसके आधी कीमत में आपको नोट्स के साथ-साथ सिलेबस वाइज वीडियो लेक्चर भी मिल जाए तो कितना अच्छा रहेगा, वो भी आपके मोबाइल पर लाइफ टाइम एक्सेस के साथ। My computer course app के अंतर्गत वीडियो लेक्चर किस प्रकार के होंगे और कैसे आपको इस कोर्स को एक्टिवेट करना है, आइए देखते हैं।
तो विंडोज के सबसे नीचे वाली बार को टास्क बार कहते हैं। टास्क बार में स्टार्ट बटन।
आज के वीडियो में हम देखेंगे गूगल मैप में आप अपने घर और काम के पते को कैसे देख सकते हैं, आप गूगल मैप का प्रयोग किस प्रकार से करते हैं। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि गूगल मैप है क्या। What is Google map? Google map एक वेब आधारित सेवा है जो भौगोलिक क्षेत्रों और दुनिया भर की साइटों के बारे में विस्तृत जानकारी प्रदान करती है। ई आधार कार्ड के लिए ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है या ई आधार कार्ड आप किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं, आइए समझते हैं। ई आधार कार्ड क्या होता है। आधार कार्ड आप सभी लोग जानते हैं, आधार कार्ड जो है एक यूनिक आईडी है जो प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग-अलग बनाई जाती है। अब यदि आपने आधार कार्ड बनवा लिया है और बनाने के बाद
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरल ड्रा के विंडो का सचित्र वर्णन कीजिए। अब आपको कोरल ड्रा के बारे में डिटेल में सीखना है, पूरे सॉफ्टवेयर को चलाना सीखना है, उस पे काम करना सीखना है, नई-नई डिजाइन बनाना सीखना है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको कोरल ड्रा की विंडो के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। तो चलिए समझते हैं कोरल ड्रा की विंडो के बारे में।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। गूगल प्ले स्टोर के अंतर्गत आपको जाना है My Computer Course के अंतर्गत। यहाँ पर आपको लिखना है My Computer Course, जो कि ऐप का नाम है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आपको My Computer Course app इस प्रकार से दिखाई दे जाएगा। इसे आप इंस्टॉल कर लेंगे और इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद आप अपने मोबाइल नंबर के द्वारा इस ऐप को रजिस्टर करेंगे और यह ओटीपी के माध्यम से आपके मोबाइल में रजिस्टर और वेरीफाई हो जाएगा। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहां पर यह ओटीपी आ गया है और ओटीपी के माध्यम से इसे मैं यहां पर वेरीफाई कर लेता हूं और वेरीफाई करने के बाद ये आपके में जो ऐप है वो एक्टिवेट हो गया। अब आपको कोर्स अपना परचेस करना है। कोर्स करने के लिए आपको जाना है स्टोर ऑप्शन में। स्टोर ऑप्शन में जाने के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपके सारे कोर्सेज, जैसे DCA फर्स्ट सेमेस्टर के सभी सब्जेक्ट हैं, PGDCA फर्स्ट सेमेस्टर के सभी सब्जेक्ट हैं। जो भी कोर्स आप कर रहे हैं, चाहे आप DCA सेकेंड में हो या आप PGDCA सेकेंड में हो, आपको कंप्लीट कोर्स खरीदना है या आपको सिंगल सिंगल कोर्स खरीदना है, आप ये सभी चीजें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक कोर्स का प्राइस है मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज यहाँ पर दिया गया है। जो भी कोर्स आपको परचेस करना है उस कोर्स को आप ओपन करें। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ओवरव्यू के अलावा कंटेंट ऑप्शन में जाके कि आपको क्या-क्या चीजें मिल रही हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं DCA फर्स्ट सेम के सभी सब्जेक्ट के अंतर्गत आपको यहाँ पर फंडामेंटल के, पीसी पैकेज के, एमएस एक्सेस के वीडियोस भी मिलेंगे, साथ में आपको नोट्स की ई बुक भी मिलेगी और साथ-साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर भी मिलेंगे। इसे कैसे परचेस करना है, परचेस करने के लिए आपको जाना है बाय नाउ की बटन पे, अपने एरिया को या अपने जो आपका स्टेट है उसे सिलेक्ट करना है और प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करना है। इसके बाद आप यहां पर डायरेक्ट पहुंच जाएंगे पेमेंट गेटवे में, जहां पर आप फोन पे का इस्तेमाल करके, कार्ड का, नेट बैंकिंग का, वॉलेट का, यूपीआई का इस्तेमाल करके आसान तरीके से यहां पर इस कोर्स की पेमेंट कर सकते हैं।
समय बहुत कम है और ये ऑफर भी सीमित समय के लिए दिया जा रहा है, तो अभी अपने कोर्स को एक्टिवेट कीजिए।